गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ उषा दुर्गा अमरावती महाराष्ट्र से और welcome है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो देखिए ये रोज़ आप देख सकते हैं कि ये जो है ना, इसे मैंने सेम क्वांटिटी में मैंने राइस हस्क लिया था, कोकोपीट लिया था और कंपोस्ट लिया था। कोई भी कंपोस्ट ले सकते हैं आप, वर्मी कंपोस्ट या लीफ कंपोस्ट जो है वो। तो उसी में ये गुलाब लगाया था और अभी तो ये फ्लावर बहुत अच्छे आए हैं, बाकी इनकी कंडीशन तो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। मैंने सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट किया था कि गुलाब, एक वीडियो देखा था उसमें उन्होंने बताया कि कोकोपीट और राइस हस्क और जो सेम क्वांटिटी में लेना है आपको कंपोस्ट, ये तीन जो होते हैं मटेरियल, ये आपको सेम क्वांटिटी में लेकर उसमें कुछ भी नहीं डालना, फंगीसाइड नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी फर्टिलाइज़र नहीं देना। उसके एक महीने बाद आप इसे कुछ डीएपी या कुछ ऐसी जो है यानी फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो ये है मेरा, मेरा बेल गुलाब, बेली गुलाब, मराठी में क्या कहते हैं वेली गुलाब, आपकी हिंदी में क्या कहते हैं बेल गुलाब या बेली गुलाब। तो इसमें भी ऑरेंज कलर का है। और ये जो डहेलिया है ना, जो मैंने कटिंग से ये सारे लगाए थे, तो ये तो अभी अच्छे ग्रो कर रहे हैं। और ये है इनका मदर प्लांट, इससे मैंने बहुत सारे प्लांट बनाए हैं और इनकी जो है ना ग्रोथ वो भी अच्छी शुरू है। यहाँ पे देख सकते हैं आप। और ये वाला देखिए, यानी सेम लगाए हैं लेकिन कुछ कर्ल पत्ते हो रहे हैं, इस वजह से इन पे इंसेक्टिसाइड का जो स्प्रे है ना बिल्कुल पंद्रह पंद्रह दिनों के बाद करना ही पड़ता है। और डहेलिया है जो हेवी फीडर है, इस वजह से उसे फर्टिलाइज़र भी बिल्कुल आपको टाइम टू टाइम देना ही पड़ेगा। और ये मेरी एसिटिक लिली है जो अभी इस पे बर्ड्स आई हुई हैं, जो मैंने कुछ सेलिंग के लिए भी रखी थी और भी बहुत सारे विंटर सीज़न के जो बल्ब है वो आने वाले हैं। तो आपको नोटिफिकेशन या जैसे शॉर्ट वीडियो है उसमें आपको पता चल जाएगा। सभी जो बल्ब है वो सेम इसमें लगाए थे, लेकिन दे-, देखिए इसकी ग्रोथ, यानी बल्ब जितना हेल्दी उसकी उतनी अच्छी ग्रोथ होती है, यानी एक ही टाइम पे लगाने के बाद ये कुछ इस तरह से हाल है। तो यहाँ से आगे चलते हैं। और अभी जो कैलेडियम है ना, अभी इनका डॉर्मेंसी पीरियड चल रहा है, लेकिन हमारे यहाँ धूप इतनी ज़्यादा तप रही है, बहुत ही ज़्यादा, इस वजह से टेम्परेचर तो हाई ही रहता है, यानी हम धूप में बैठ भी नहीं सकते, इस तरीके का आलम होता है। और इस वजह से शायद ये जो अभी कैलेडियम है ये अभी डॉर्मेंसी पीरियड में नहीं गए हैं, लेकिन अभी जब तक चल रहे तब तक चलने दूंगी। अगर इसे मैंने पानी डालना बंद किया तो ये सारे जो इसके लीफ है ये अपने आप सूख जाएंगे और उसके बाद शायद बल्ब ही बल्ब ही बचेगा। कुछ बल्ब मैंने निकाल लिए हैं क्योंकि बिल्कुल वो डॉर्मेंसी पीरियड उनमें आ गया था। और ये देखिए ये बहुत ही लंबे लंबे से इतने हाइट वाले जो थे ना, ये अभी किस तरह से देखिए अभी छोटे छोटे फिर से न्यू ग्रोथ दिख रही है, लेकिन अभी इनको मैंने निकाला नहीं है, निकालने का मन ही नहीं कर रहा है। जो एकदम से पूरे चले गए ना डॉर्मेंसी में, यानी कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा, उनको मैंने उनके बल्ब निकाल लिए हैं। बाकी अभी जो पत्ते दिख रहे हैं उनको अभी रख रहा, रख के है। तो ये देखिए यहाँ पे एक काटी कोरंटी जिसे बर्लेरिया कहते हैं, ये है पिंक कलर।
और दूसरा जो एक है ना, वो पर्पल कलर है। तो कुछ चार या पाँच कलर होंगे मेरे पास, वाइट, पर्पल, ये पिंक वाला और एक डार्क पिंक वाला और एक बेबी पिंक वाला। और यहाँ पे देखिए ये भी कैलेडियम, ये बहुत ही यानी जब इसके अगले साल बड़ा सा बल्ब होगा ना तो इस, इससे भी ज़्यादा इसके पत्ते जो होंगे ना वो बिग साइज़ होंगे। अभी तो ये छोटे बल्ब है, इस साल जो मैंने लिया है बहुत रेयर वैरायटी है। सिर्फ हमें इसे दो महीने अभी संभाल के रखना है। दिसंबर और जनवरी में फिर से ये अपने आप रिस्टार्ट हो जाएंगे बढ़ना। यहाँ पे जो ग्लास में लगाए हैं वो भी अभी चल रहे हैं, छोटे-छोटे जो भी पौधे हैं। और बहुत सारे सेलर अभी भी यानी डॉर्मेंसी पीरियड में भी इसका सेलिंग शुरू है। और यहाँ पे देखिए ये है पर्पल जो मैंने कटिंग लगाई थी और इस पर सभी पे फूल आ गए हैं। तो आ, कुछ इसमें एक ही इसमें दस प्लांट होंगे। ये डार्क पर्पल पर्पल कलर है और इसी के साथ साथ एक दूसरा गमला भी है। ये देखिए यहाँ पे कुछ सात आठ तो कटिंग लगे हुए हैं, जितने भी लगाए थे ना ऊपर वाला जो नोट एरिया होता है ना वही मैंने लगाया था, वो सारे के सारे लग गए हैं। ये है पिंक कलर और ये है बेबी पिंक कलर। तो अभी आपको दिखाया था एक डार्क पिंक, एक पर्पल और ये बेबी पिंक, और यहाँ से एक और दूसरा जो है ना ये बड़ा सा, इसमें अभी फ्लावर आने वाला है। ये भी पर्पल ही है, इससे भी मैंने बहुत सारी कटिंग बनाई है। और ये देखिए यहाँ पे ये पिंक वाला। और देखिए मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि मुझे सैपलिंग मिल गए हैं विंटर सीज़न के, क्योंकि इस बार सीड्स तो लगाना नहीं हुआ, लगाए हैं लेकिन वो लेकिन वो कब बड़े हो जाएंगे। और जो ये सारे एक नर्सरी से मैं लाई थी, ये मुझे सैपलिंग मिली थी, तो ये मैंने लगा दिया है और कुछ आठ दिन हो गए हैं। और ये अभी कुछ न्यू रिपोर्ट किया है मैंने, ये सारे डबल पेटल वेराइटी वाले जो है पिटूनिया। और यहाँ पे है सारे, ये देखिए ये ग्लोसिना, ये है बिगोनिया। यहाँ पे इम्पेशंस के प्लांट जो बहुत ही ज़्यादा पूरा प्लांट जो है ना वो घना हो जाता है फ्लावर के साथ। और यहाँ पे है गेंदे जिसे मैरीगोल्ड कहते हैं वो वाले, तो कुछ दस ही प्लांट लाई थी मैं, दस दस। और यहाँ पे पिटूनिया है, ये अब इनको मुझे बाहर निकालना पड़ेगा, नहीं तो अगर ज़्यादा दिन धूप में रहे तो ये अपने आप रॉट हो जाएंगे। और ये देखिए पिछले साल का एक प्लांट मैंने बिगोनिया का इस तरह से बचाया था, एक कटिंग लगा दी थी, वो अच्छे से लग गया है। और यहाँ पे अभी गुलदाउदी आई है। अभी ज़्यादा तो कुछ काम हो ही नहीं पाया इस यानी इन दो दिनों में कुछ प्लांट तो लगाए हैं। कलांचू भी देखिए रिपोर्ट किए हैं। और जहाँ वहाँ आपको जो मिट्टी दिख रही है ना वो क्या है, सुबह मेरे हस्बैंड पानी डाल रहे हैं क्योंकि वक्त ही नहीं पा नहीं मिल पा रहा है सुबह में, तो इस वजह से जो है ना पूरे प्लांट से निकल कर मिट्टी नीचे आ जाती है। अब कुछ भी कह भी नहीं सकते, वो मुझे इतनी हेल्प कर रही हैं, वही बड़ी बात है। अगर उनको कुछ कहा तो वो कहेंगे कि नहीं तुम्हारा काम तुम कर लो, नहीं तो मैं नहीं करता है, ये तो होता ही है ऐसा। तो फिर भी जैसे तैसे कुछ तो हेल्प मिल रही है ना, इस बात का मुझे बहुत ज़्यादा गम नहीं, सॉरी खुशी है। <laughs> जितने भी प्लांट हैं अभी चल रहे हैं। और ये सारे जरबेरा, तो ये साइड में पूरे देसी जरबेरा है और यहाँ से अभी वही जो कैलेडियम वगैरह जो अभी इस सीज़न के जो जितने भी प्लांट हैं उन्हें निकालना है। और ये एक्जोरा है ना, जब भी फ्लावर इसके सूख जाते हैं ना तो याद से इसको कट करना पड़ता है ताकि आगे की जो ग्रोथ है ना, वो कंटिन्यू हो सके। तो बहुत लोग ऐसे होते हैं कि फ्लावर जब सूख जाते हैं तो वहाँ का जो पोर्शन है वो कट नहीं करते और उस प्लांट की ग्रोथ वही रुक जाती है। तो सब कहते हैं कि आपके यहाँ लगातार कैसे फ्लावर आते हैं। तो ये कुछ छोटी छोटी बातें होती हैं जो हमेशा आपको याद रखनी है। तो ये यूफोरबिया और इसके इतने सारे कलर है और ये कुछ ऐसे ना कोने में पड़े हुए थे सभी और इस पर फ्लावर वगैरह आता था। इसकी तरफ ध्यान भी ना दो, कुछ भी ना करो, फिर भी ये यानी बिना दिक्कत ये फ्लावरिंग करते हैं और हमारे गार्डन को फूलों से हमेशा भर के रखते हैं। तो कुछ इसी तरह से कुछ अभी मेरे पास आठ दस इसके कलर होंगे। इसमें से कुछ जो छोटे वाले हैं वैरायटी वो है और बाकी बिग साइज़ के जो फ्लावर है ना वो है। ऐसे ये सारे देखिए और इसमें भी शेड वगैरह और बीच बीच में इतनी पागल सी हो गई थी कि इसका जब भी जहाँ पे भी कलर मिला, ऑनलाइन भी मैंने ढूंढने की कोशिश की, लेकिन वहाँ के मुझे कलर जो है वो गारंटेड नहीं मिले हैं। तो कुछ नर्सरी से परचेज़ किए हैं, जो भी कलर अलग मिले, बाकी ऑनलाइन इसका रिज़ल्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और ये है देखिए लेमन का प्लांट, ये कागज़ी नींबू जैसे कहते हैं ना, तो ये वाले हैं। तो इस पर इसका एक वीडियो था, अनबॉक्सिंग वीडियो था और यहाँ का देखिए आप देखेंगे इस नर्सरी का देखिए मैंने अभी तक लेबल भी नहीं निकाला है, इसके भी प्लांट अभी आने वाले हैं और इस पर बहुत सारे फ्रूट यानी जो नींबू है ना वो आए हुए हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इसमें आप जिस जो भी कोई फ्रूट होता है ना उसमें फंगस लगने के कारण इसके फ्लावर जो है वो गिर जाते हैं। इस वजह से आपको क्या करना है, बिल्कुल 20-20 दिन के बाद आपको याद से इसमें फंगिसाइड डालना है। इसमें फंगस लगने के कारण ही इसके फ्रूट जो है वो ठहर नहीं पाते हैं। ये कुछ न्यू बातें मुझे पता चल रही है, इस वजह से अभी आपको इस मेरे फ्रूट प्लांट पे फ्रूट दिख रहे हैं। और टेक्सास का प्लांट पूरा मैंने कट कर दिया था, बिल्कुल कुछ भी ब्रांचेस नहीं रखी थी। और आप देखेंगे कि इसकी ग्रोथ अभी शुरू हो गई है और इसकी पिंचिंग मैंने शुरू कर दी है। यानी हर बार की तरह इसकी जो लंबी लंबी ब्रांचेस है ना वो मैं नहीं रखूँगी, टाइम टू टाइम इसकी पिंचिंग करूँगी, यानी ऊपर वाले जो नोट एरिया है ना वो कट कर दूँगी। बस इतना ही करना है, तभी आपका प्लांट जो है वो बहुत ज़्यादा बुशी होता है। तो इसमें भी कलियाँ आ गई है, ये फेंट पर्पल है और ये डार्क पर्पल, इस तरह के दो कलर मेरे पास है। इसमें कुछ और भी आ, शायद कलर होता है, कुछ पिंक मैंने देखा था कहीं पे भी, लेकिन उसके पीछे मैं नहीं लगी क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा पैसा जाता है। जो भी प्लांट आपको चाहिए होता है ऑनलाइन जब दिखता है तो वो प्लांट भी अच्छा नहीं आता, नया सेलर होता है। और ज़्यादातर आप फेसबुक से बिल्कुल भी ना परचेज़ करें, उस पर इतना ज़्यादा फ्रॉड चल रहा है। यानी इतने सालों में मैंने एक बार तीन हज़ार रुपीज़ की जो परचेज़ किया था ना वो फ्रॉड निकला। इस वजह से मैं जैसे जैसे मैंने फिर सर्च किया तो बहुत सारे ऐसे सिर्फ फ्रॉड सेलर ही भरे हुए हैं अभी फेसबुक पे, तो उन पे विश्वास ना करें। और ये मेरा जो बालकनी का एरिया है ना, तो इन पौधों ने ना देखिए एक रंगत लाई है। हर यहाँ पे देखिए कोने में बहुत ही प्यारे प्यारे कलर यहाँ पे खिले हुए आपको दिखेंगे। तो जब तक फ्लावर ना आए तो इन्हीं से काम चलाना पड़ेगा, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत ये कलर है। और अभी मेरे पास तो इसके लगभग कुछ 20 या 30 कलर होंगे शायद, मैंने अभी गिने नहीं हैं। जैसे जैसे मुझे मिले मैंने ऐड किए हैं। थोड़ा सा फ़र्क देखेगा जब ये, लेकिन बूशी हो जाएगा ना पूरे पूरा पॉट जो होगा तो वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो इस तरीके से अभी तो कुछ छोटे हैं, आ, कुछ बड़े हैं, कुछ बहुत सारे मैंने कटिंग भी बनवाए हैं। और ये ऑरेंज वाला कुछ मैंने डेढ़ हज़ार का लिया था ये, क्योंकि ये बहुत ही रेयर वैरायटी है। इसमें से बहुत कॉस्टली है, बहुत कुछ ढाई सौ या डेढ़ सौ की रेंज में भी शुरू हो जाते हैं। इस तरह के भी प्लांट हैं। जो रेड लिपस्टिक है वो कुछ डेढ़ सौ या दो सौ में मिल जाता है, अच्छा बड़ा प्लांट, यानी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं। लेकिन ये जो बाकी अदर कलर है ना वो थोड़े से कॉस्टली है। इसके मैंने बहुत सारे जो कॉम्बो सेट था ना वो बहुत ज़्यादा सेल किए हैं, बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला है। और लोगों के यहाँ यानी जिन्होंने ये परचेज़ किए उनके यहाँ भी ये अच्छे से चल रहे हैं, क्योंकि जो सेलर है ना वो बहुत अच्छे से पैकिंग करते हैं। फिर कम प्राइस में लाने के लिए मैंने और भी सेलर ढूंढे, लेकिन उनके प्लांट प्लांट इतने छोटे से हैं कि वो बढ़ते बढ़ते ही वो प्लांट मर जाता है। इस वजह से मैंने जो मेरा पुराना वाला थोड़ा सा कॉस्टली सेलर है, लेकिन प्लांट के इसमें गारंटी है कि आपको वही प्लांट मिलेंगे जो आपको इमेज में बताया जाता है। वो सबसे पहले प्लांट की पिक भेजते हैं, उसके बाद ही वो पैक करते हैं। और ये है एंथुरियम, तो ये मैंने लोकल नर्सरी से लिया था। तो इसमें अभी मैंने देखिए एक के दो प्लांट बनाए हैं और ये वाइट वाला रह गया है। जब भी मुझे वक्त मिलेगा तो इसको भी मैं डिवाइड करूँगी। और ये पॉन्सिटिया जो इसी साल मैंने इसी सीज़न में लिया है, लेकिन फिर भी देखिए इसके जो पत्ते हैं ना पूरे ग्रीन आ चुके हैं। और ये हमारी पिंक लेडी, तो इसके मैंने दूसरे गमले में शिफ्ट कर दिया है। इसके पत्ते धीरे धीरे पूरे ग्रीन हो जाएंगे। और जो अभी हमारा पुराना जो प्लांट है ना पिछले साल का, वो समर में देखिएगा उसके जो पत्तों के कलर है ना एकदम डार्क आते हैं, जो हमारे इस साल के जो होते हैं ना उससे भी डार्क आते हैं। इस साल तो अभी ये पत्ते जितने भी थे वो तो चले गए, इससे आप अभी कटिंग बना सकते हैं। अभी विंटर सीज़न है, इस वजह से बहुत सारी इनकी कटिंग लग जाएगी। और देखिए कितने बुशी हो गए हैं और इनकी बास्केट मैंने नहीं निकाली है। और इसका एक शॉर्ट वीडियो मैंने बताया था, ये ग्रो किया है जहाँ से मैंने ये प्रोडक्ट परचेस किया था। ये कुछ मैंने पालक लगाई है और एक हफ्ते के अंदर इसमें ये सारा रिज़ल्ट देखिए बहुत ही अच्छे से ये सारा निकल आया है। और ये है फिलोडेंड्रम, यहाँ पे कलंचों की जितनी भी मैंने कटिंग लगाई थी, जो फ्लावर वाले होते हैं ना छोटी छोटी वो सारी लग चुकी है और देखिए इनकी ग्रोथ भी कितनी अच्छी हो गई है। और ये एग्लोनिमा की कटिंग जो मैंने इस मदर प्लांट से बनाई है, यहाँ से देखिए आप यहाँ से मैंने कट किया था और ये छोटे से पॉट में कुछ एक इंची पॉट है, इसमें मैंने लगाया था। और ये कलांचू की देखिए ये फ्लावर मुझे कट करने पड़ेंगे। मुझे पता नहीं था कि फ्लावर की जो ऊपर वाली स्टिक होती है ना, जिसे मैं फेंक दिया करती थी, इस साल मैंने लगा लिया तो देखिए बहुत सारे इसमें अभी छोटे छोटे पौधे आपको दिखाई दे रहे हैं। तो ये वॉन्डरिंग जू है, ग्रीन वाली, और ये भी मैंने कटिंग लगाई है। तो एग्लोनिमा की अभी मैंने बहुत सारे प्लांट तैयार किए हैं, क्योंकि यही होता है जब आप एक प्लांट से कटिंग से दूसरे प्लांट ग्रो करते हो ना, तो इससे हमारा प्लांट जो है बच जाता है। यानी इतने कॉस्टली हम प्लांट लेते हैं तो उन्हें बचाने का थोड़ा सा आप प्रयास करें तो आपके जो पौधे हैं ना वो आपके गार्डन से कभी नहीं जाएंगे। मैं सेम ऐसे ही करती हूँ। और कटिंग के लिए सिर्फ आप एक ही सॉइल मिक्स लीजिए, हाफ कोकोपीट हाफ मिट्टी, बस इसी इसमें आप और थोड़ा सा फंगिसाइड मिलाइए और जिसमें भी आप कटिंग लगाएंगे ना, और ये माला मेरा वाला एरिया है जहाँ पे मैं सारी कटिंग रखती हूँ, तो इसमें कटिंग बहुत ईजीली लग जाती है। और छोटा ग्लास ही ले ताकि आपको जब रिपोर्ट करना हो ना तो प्लांट शौक में ना जाए। और ये डॉलर का प्लांट है जो बहुत ज़्यादा बुशी हो गया था। अब इसका क्या करना है अभी तक मैंने नहीं सोचा है, क्योंकि वैसे ही प्लांट बढ़ाने का कोई फ़ायदा नहीं है, रखने के लिए जगह नहीं है, लेकिन फिर भी इनको छोटे-छोटे पॉट में मुझे लगाना है। और ये मेरा, मेरा जो है वेरीगेटेड वाला जीजी प्लांट है, इसके येलो पत्ते आ गए हैं और ग्रीन है, ब्लैक है, कुछ तीन कलर अब मेरे पास है। इसमें तीन ही कलर होते हैं ना, बहुत यानी इसको प्लांट को हासिल करने के लिए मुझे बहुत एफर्ट्स लगे, क्योंकि जो वेरीगेटेड वाला जीजी है ना वो कहीं मिलता नहीं, और मैंने कुछ डेढ़ हज़ार में वो लिया था। और ये ब्लैक जीजी के प्लांट एक ही इसमें बहुत ज़्यादा हो गए थे। मेरा प्लांट क्या हुआ था, रॉट हुआ था, इस वजह से मैंने क्या किया उसे कट कर दिया था और वो सारी कटिंग एक ही इसमें लगा दी थी। अब इसके देखिए रूट पकड़े हैं इसने और अभी ये प्लांट अभी तैयार हो रहे हैं, तो इन सबको निकालना पड़ेगा। कुछ चार पांच ये भी प्लांट बन जाएंगे मेरे, तो इनको मैं अभी जब भी वक्त मिलेगा इनको रिपोर्ट करूँगी, यानी मल्टीप्लाई करूँगी। और एक ख़ास बात मैं आपको बताती हूँ, तो चलिए यहाँ पे एक पत्ता जो वेरीगेटेड वाला जो जीजे है ना उसका एक पत्ता मैंने यहाँ पे लगा दिया था, तो इस पत्ते को निकाल कर दिखाती हूँ कि ये लग गया है कि नहीं और इसको रूट किस तरह से आते हैं, यानी देखकर मैं भी हैरान हो गई। तो ये बात मुझे लगा कि आपको आपके साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए। तो ये देखिए, यानी एक पत्ते से भी इसका जो है ना प्लांट तैयार होता है और इसमें बल्ब भी आया हुआ है। कुछ एक महीना हो गया है इसे लगाए हुए।
और थोड़ा सा पानी से धो के दिखाती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। ये देखिए कितना क्यूट, कितना प्यारा लगता है ना, इस पर इतना प्यारा आया मुझे, यानी बड़े पौधे पे नहीं, लेकिन ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा। ये मैंने फ़र्स्ट टाइम देखा है कि इसका जो है प्रोपगेशन इस तरह से भी होता है। यानी पता तो था लेकिन मैंने लगाया नहीं, मुझे लगा कलांचू वगैरह जिस तरह से बहुत देर लगती है ना, उसी तरह से इस प्लांट को देर लगेगी, इस वजह से अभी तो मैं यहीं पे रख देती हूँ। और बाकी यहाँ पे सारे जीजी प्लांट है और यहाँ पे है मेरा सकुलेंट, ये परमानेंट वाला है, ये हार्डी है तो आप ये परचेज़ कीजिए अगर आपको कहीं से मिलता है। और इसके साइड का जो है बिग वाला वो भी, बाकी तो सारे शायद सीजनल होते हैं सकुलेंट जो समर के बाद मर जाते हैं। और ये कुछ सीडलिंग लगाए हैं, ये सारी सीडलिंग मैंने गोविंद भाई से परचेज़ की है, इसका एक डिटेल वीडियो बनाऊंगी मैं। और ये डहेलिया अब दो कलर लिए थे मैंने, दो कलर अलग निकलने चाहिए क्योंकि उस वक्त बर्ड्स खिली हुई नहीं थी। और ये सारे अभी नर्सरी से कुछ जो जरबेरा थे उनकी तो मैंने रिपोर्टिंग कर दी है, लेकिन बाकी बहुत सारे प्लांट अभी रिपोर्ट करना है, ये बहुत बड़ा काम है मुझे। तो जब भी वक्त मिलेगा, आज तो संडे है, आज ये सारे काम हो जाएंगे। और ये देखिए जरबेरा बहुत ही डार्क रेड कलर है, लेकिन ये हाइब्रिड है वही। और ये देखिए ये साहब आ गए हैं, अभी यहाँ पे बैठेंगे, कुछ ना कुछ अपनी हरकतें शुरू करेंगे। देखिए ये सीधे से बैठता नहीं और जितने भी मेरे बल्ब लगाए होते हैं ना वो सारे हाथों से निकाल लेता है, पता नहीं। और इसमें ये रोटी छिपा के रखता है, जहाँ पे भी मेरी सॉइल दिखती है ना अच्छी सी, जो मैं बल्ब के लिए तैयार करती हूँ, बस ये देखिए इसका काम शुरू हो गया है। ये इसकी हरकतें, जितने भी मेरे पॉट है ना नर्सरी के पॉट, ये सारे तोड़ डालता है। इस वजह से ये गेट जो इसके लिए बनाया है मैंने, सिर्फ ऐसे लगा देती हूँ। ये देखिए क्या हालत कर दी है। यहाँ पे भी देखिए जैसे मुझे कुछ मिल जाता नहीं यहाँ वहाँ, देखिए इसमें कितने सारे मैंने जैसे कि प्लांट लगाए हैं, बिल्कुल इसी तरह से कटिंग दो चार ऐसे डाल देती हूँ। और इसका क्या नाम है मुझे याद तो था, ये आ, क्या है, अब जब बोलते बोलते वक्त ना कुछ ऐसा हो जाता है कि किसी पौधे के नाम ही भूल जाती हूँ, इतने सारे। और ये देखिए यहाँ पे कटिंग है, डहेलिया है और ये ये निकल गया है। इसमें बहुत ही प्यारे फ्लावर आते हैं, अभी तक नहीं आए हैं। ये भी मैंने परचेज़ किया था ऑनलाइन, तो देखते हैं अब कौन-कौन से फ्लावर इसमें। आ, ये हुरेनिया है जिसमें ऐसे चॉकलेट की तरह ना बहुत ही प्यारे प्यारे और क्यूट से और बहुत सारे कलर होते हैं इसमें जो फ्लावर आते हैं। तो बहुत सारी वैरायटी अब इस साल मैंने ऐड करी है, तो देखते हैं फ्लावर कैसे आते हैं। और ये है मेरा एरिया जहाँ पे मैं सारी कटिंग करती हूँ। यहाँ पे बिल्कुल भी धूप नहीं आती, सिर्फ अच्छे से हवा लग जाती है। और ये सारे जीजी के प्लांट जो है मैंने अभी तैयार किए हैं पत्तों से, और हर एक में देखिए रूट आ गए हैं इसमें, यानी बल्ब तैयार हो रहे हैं, उसके बाद शायद रूट आएंगे, कुछ ऐसी प्रोसेस होगी इसकी। तो ये अभी मैं यहीं पे रख देती हूँ, अभी तो कुछ काम नहीं करूँगी। और थोड़ा सा मुझे लगता है इसको फर्टिलाइज़र देना पड़ेगा, मेरे पास जो सीवीड है ना वही दूंगी, और जो ऑर्गेनिक है।
और ये देखिए मैंने कटिंग जो बनाई थी, लगाई थी, वो अब लग चुकी है। इसका एक शॉर्ट वीडियो था, वो आप देख सकते हैं इस कटिंग को मैंने कैसे लगाया था। तो यानी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगी शॉर्ट वीडियो का कि ये कटिंग मैंने कैसे लगाई। और ये है मदर प्लांट जिससे मैंने ये बड़ी सी कटिंग, ये बहुत बड़ा सा प्लांट दिख रहा था और साइड में ये दो छोटे छोटे प्लांट निकल रहे थे, इस वजह से मैंने जो मदर प्लांट था ना उसको कट कर दिया। और उस कटिंग को देखिए इस तरह से छोटे से अगर ग्लास में भी लगाते हो, यूज़ एंड थ्रो वाले प्लास्टिक के ग्लास में भी ये लग जाएंगे। तो ये मेरी कटिंग लग चुकी है अभी। और ऐसे जैसे मुझे प्लांट मेरे बड़े हुए ना तो मैंने तो एक ही काम शुरू किया, सबकी मैंने कटिंग लगा दी। और यहाँ से अगर आपको दिख रहा होगा तो ये देखिए यहाँ से रूट दिख रहे हैं इसको, यानी अब ये हमारी कटिंग सक्सेसफुल हो गई है। जो प्लांट के पत्ते हैं ना वो बिल्कुल भी मुरझाते नहीं अगर आपकी जो कटिंग है वो सक्सेस हो जाती है। निकाल कर देखने की ज़रूरत नहीं है, आपको हिलाना भी नहीं। देखिए एक स्टिक से मैंने इसे एक सपोर्ट दिया है, जिस वजह से हवा के साथ जो हिलता है ना उसमें रूट बनने के लिए बहुत प्रॉब्लम आती है। ये भी देखिए ये मदर प्लांट है, इससे बहुत सारे छोटे छोटे प्लांट साइड में निकले थे, तो उसका जो मदर प्लांट था वो मैंने कट कर दिया है। इसके पत्ते अभी तक ये सेम टाइम पे मैंने लगाए थे, लेकिन इसमें मुझे लग रहा थोड़ी सी अभी मुझे राह देखनी देखनी होगी, इसको धूप में नहीं लाऊंगी। वैसे तो ये लग गया है लेकिन फिर भी अभी कुछ दिन और इसे शेड में रखूँगी, उसके बाद ही सुबह की धूप में लाऊंगी और बाद में आप जहाँ चाहें वहाँ रख सकते हैं। तो ये मदर प्लांट है और ये भी कटिंग मैंने बनाई है। तो ये भी इसकी भी सेम कंडीशन ऐसी ही है, अभी तक पता नहीं चल रहा। ये देखिए ये बहुत ही अच्छी तरह से ये प्लांट लग गया है, ये कटिंग लग गई है हमारी। तो इसे भी हम अभी थोड़े सुबह की धूप में आप रख सकते हो, ये वाला, ये वाला। और अभी इसे मैं थोड़ा सा शेड में रखूँगी, बाद में अगले हफ्ते इसको मैं अभी सुबह की सनलाइट में लाऊंगी। तो अभी इसे मैं यहीं पे रख देती हूँ फ़िलहाल। यहाँ पे इतनी ज़्यादा मिट्टी होती है ना, यानी पाइप से पानी डालते हैं ना तो वो सारी मिट्टी कितना भी आप साफ़ करो, ये देखिए ये सुबह की इस मिट्टी में, सॉरी सुबह की धूप में इसे रखूँगी। ये भी यहाँ पे सिर्फ सुबह की धूप आती है, बाद में पूरी तरह इस बालकनी में छाया होती है, पूरे दिन धूप नहीं रहती है। और यहाँ पे है सारे कैलेडियम जो भी अभी भी तो मुझे लग रहा है काम दे रहे हैं। और ये तो बिल्कुल मेरे साथ ही रहता है, जैसे मैं ऊपर आती हूँ ना, जब मैं साथ होती हूँ तभी इसे रखती हूँ। तो यहाँ से वो आने जाने वाले लोग जो है उनकी तरफ देखता है और बहुत ही देखिए इतना प्यारा आता है ना, जब भी मैं शूटिंग भी कर रही हूँ लेकिन पूरा ध्यान मेरा इसकी तरफ ही है। इसको आवाज़ भी दो ना तो बिल्कुल ध्यान इधर ही रहता है।
सिम्बा, ऐ सिम्बा, हाय हाय करो सिम्बा, हाय। इकडे बघ ना, ए पिलू, सिम्बू, ऐ सिम्बू,
तो चलिए इसको इसका काम करने देते हैं और चलते हैं गार्डन ओवरव्यू की तरफ। तो ये कैलेडियम अभी अच्छे से चल रहे हैं और कुछ दिन तो मैं इसे रखूँगी और बाद में इसके बल्ब बहुत सारे जो है अभी वो पूरे रॉट हो चुके हैं, इसके पत्ते सूख चुके हैं, तो उन बल्ब को भी मुझे निकालना है, इन पौधों को भी लगाना है। काम तो इतना ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। अभी मैं रोज़ ना वीडियो बना रही हूँ छोटे छोटे शॉर्ट, शॉर्ट से क्या होता है आपके सब ध्यान में आता है। और देखिए देखते ही देखते ये सारा सेटअप मैंने फिर से थोड़ा, थोड़ी देर हाथ से फ़ोन नीचे रख दिया और इस सारा सेटअप फिर से चेंज कर दिया है। अभी जो वीडियो में दिखाया था वो यहाँ पे मैंने कुछ ऐसे रख दिए हैं। ये सारे एग्लोनिमा के प्लांट अभी मैंने यहाँ पे लाए हैं एक ही जगह पे। तो देखिए ये भी प्यारा लग रहा है ना। और सिम्बा भी देखिए धूप ले रहा है और अभी वो सो गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आ, फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय।